हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि भारतीय रेलवे में लाखों कर्मचारी 24 घंटों और 7 दिनों तक काम करते हैं, जिसके वजह से भारतीय रेलवे अबाधित रूप से चलते रहती है। तो आज के video में हम ऐसे ही रेलवे पोस्ट के बारे में जानने जा रहे हैं और यह भी जानेंगे कि इस पोस्ट को रेलवे क्यों बंद करने जा रही है। तो इस video के अंत तक बने रहिए और हमेशा की तरह हम आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने रेलवे मिनिस्ट्री का पद संभालने के बाद कई नए फैसले लिए हैं। इनमें से कुछ यात्रियों के हित के हैं तो कुछ कर्मचारियों के फायदे के लिए है। इनमें से कुछ फैसलों ने तो लोगों को चौंका भी दिया है। रेल मंत्री ने हाल ही में ऐसा ही एक फैसला लिया है जिसमें उन्होंने रेलवे में सालों से चली आ रही सामंती प्रथा को खत्म करने का निर्णय किया है। रेल मंत्रालय और देश भर के रेलवे जीएम ऑफिस में आरपीएफ जवान की तैनाती रहती है। इस जवान का काम सिर्फ सैल्यूट देना होता है। भारतीय रेलवे में यह परंपरा अंग्रेजों के ज़माने से चली आ रही है, लेकिन रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इसे सामंती प्रथा मानते हुए बंद करने का आदेश दिया है। आपको बता दें, रेलवे के आला अधिकारी सैल्यूट को रुतबे से जोड़ते हैं। दरअसल रेल मंत्रालय में रेल मंत्री और बोर्ड के मेंबर के लिए अलग गेट है। उसी पर आरपीएफ का सैल्यूट देने वाला जवान विशेष वर्दी में तैनात रहता था। यही व्यवस्था रेलवे के सभी जोनल ऑफिस में होती थी, लेकिन पिछले दिनों इसे तत्काल प्रभाव से खत्म कर दिया गया। दूसरी तरफ भारतीय रेलवे में सीनियर सिटीजन को टिकट पर मिलने वाली छूट को फिर से शुरू करने पर विचार किया जा रहा है। छूट बहाल नहीं करने पर रेलवे को पिछले दिनों आलोचनाओं का शिकार होना पड़ा था। सूत्रों के अनुसार टिकट की कीमत में फिर से छूट देने के लिए रेलवे उम्र सीमा के मानदंड में बदलाव कर सकती है। उम्मीद की जा रही है कि सरकार रियायती किराए की सुविधा 70 साल से ज़्यादा की उम्र वाले लोगों के लिए उपलब्ध कराए। पहले यह सुविधा अट्ठावन वर्ष की महिलाओं और 60 वर्ष की आयु पूरी करने वाले पुरुषों के लिए थी। हम आशा करते हैं कि अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि रेलवे में सालों से चली आ रही सामंती प्रथा खत्म क्यों कर रही है। अगर आज की video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और video देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी video में, तब तक के लिए बाय बाय।